Good morning guys, welcome back to the new video. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे सेवनटीन्थ ऑफ December से लेके ट्वेंटी फोर्थ ऑफ December तक के weekly current affairs. तो आप जैसे कि जानते हैं कि हर वीक के एंड पे हम जो weekly current affairs हैं उनको डिस्कस करते हैं, और मैं अपने इंस्टाग्राम चैनल पे आपको पता है कि daily current affairs डालता रहता हूँ और वीक के एंड में हम आपकी रिवीजन के लिए ये वीडियो डालते हैं। और I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है। अगर आपको कोई क्वेरीज होती हैं या कोई भी आप इसमें इम्प्रूवमेंट देखना चाहते हैं तो आप कमेंट्स में मुझे बता सकते हैं कि इसमें हम क्या इम्प्रूव कर सकते हैं। तो let's start to this video, let's start with the first question. तो हमारा पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, which country has become the first country in the world to auction a satellite spectrum. तो आपको बताना है कौन सी कंट्री पहली कंट्री बनी है इन दी वर्ल्ड जिसने ऑक्शन किया है यहाँ पे सैटेलाइट स्पेक्ट्रम की। ओके, तो ये रहे आपके चार ऑप्शंस यहाँ पे। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर है वो है इंडिया। इंडिया पहली कंट्री बना है जिसने ऑक्शन किया है यहाँ पे सैटेलाइट स्पेक्ट्रम की। ओके, तो हम बात करें ये सैटेलाइट स्पेक्ट्रम जो होता है बेसिकली ये सैटेलाइट कम्युनिकेशन में काम आता है हमारे। एंड सैटेलाइट कम्युनिकेशन से हम क्या समझ सकते हैं, बेसिकली एक कम्युनिकेशन लिंक होता है that involves the use of an artificial satellite in its propagation path. Basically आप इसको आपको बेसिकली ये याद रखना है इसमें कि इंडिया ऐसा करने वाला पहला देश बना है यहाँ पे। ओके, तो हमारे हम अगर बात करें यहाँ पे टी आर ए आई के चेयरमैन जो हैं पी डी बघेला, उन्होंने इसकी इन्फॉर्मेशन दी कि इंडिया ऐसी पहली कंट्री बनी जिन्होंने ऑक्शन करने वाली है यहाँ पे सैटेलाइट स्पेक्ट्रम का। ओके, एंड सैटेलाइट कम्युनिकेशन है ये बहुत ही basically major role major role play करता है हमारे आज की लाइफ में। इसके द्वारा ही हम जो है बेसिकली कम्युनिकेशन कर सकते हैं। बेसिकली इस जो सिग्नल्स होते हैं हम एक दूसरे को फ़ोन करते हैं, जो सिग्नल्स का सारा काम होता है वो इसके थ्रू ही होता है सैटेलाइट कम्युनिकेशन के द्वारा। एंड आज के टाइम पे बेसिकली 2000 आर्टिफिशियल सैटेलाइट हैं जो हमकी बेसिकली यूज़ में है। ओके, तो इसे याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The joint military exercise Kazind 2022 between India and Kazakhstan had been held at Umroi in which state? तो आपको बताना है ये काजिंद एक्सरसाइज होती है जो इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में होती है। आपको बताना है कि 2022 का इसका जो एडिशन था वो यहाँ पे कौन सी स्टेट में हुआ है। उमरोई तो एक सिटी होगी ना, आपको जानना है ये सिटी कौन से स्टेट में है। ओके, तो ये रहे आपके चार ऑप्शंस। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर है वो है मेघालय। मेघालय में यहाँ पे ये एक्सरसाइज हुई है काजिंद 22। ओके, और ये हुई है यहाँ पे बेसिकली फिफ्टींथ ऑफ December से लेके ट्वेंटी एट्थ ऑफ December तक हुई होने वाली है ये। ओके, तो ये याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आप जानते हैं एक्सरसाइज के रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार एग्जाम में, तो आप इसको याद रखिएगा। ओके, इस एक्सरसाइज की बात करें हम बेसिकली ये स्टार्ट हुई थी 2016 में, तब इसका नाम था बेसिकली दोस्तेक नाम था इसका। उसके बाद इसका नाम चेंज हो गया, 2018 में इसका नाम पड़ गया एक्स काजिंद। ओके, कजाकिस्तान की अगर हम बात करें तो उसकी कैपिटल जो है वो है अस्ताना और उनकी जो करेंसी है वो है कजाकिस्तानी तेंगे। ओके, तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है।
जो काजिंद एक्सरसाइज होती है ये इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में होती है। जो उसका ट्वेंटी सेकेंड है, यहाँ पे एडिशन फोर्थ एडिशन था बेसिकली, ओके, सिक्स्थ एडिशन था और ये हुई है अभी मेघालय में। ओके, तो इसे याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which Indian program has been included by the United Nations in the top 10 regenerating natural programs of the world? तो आपको बताना है कौन सा इंडियन प्रोग्राम अभी यूएन के द्वारा top 10 रीजनरेटिंग नेचुरल प्रोग्राम्स में इंक्लूड किया गया है। तो ये रहे आपके चार ऑप्शन यहाँ पे। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर है वो है Namami Gange programme. Namami Gange programme basically इसको चलाया गया था 2014 में और इसे चलाया गया था ताकि हम गंगा को साफ कर सकें, हमारी जो गंगा नदी बहती है उसको साफ करने के लिए इस प्रोग्राम को चलाया गया था। और यूनाइटेड नेशन के द्वारा इसको top 10 world restoration flagships basically जो है, इसमें जो बेसिकली ये टॉप 10 ऐसे वर्क हैं जो कि यहाँ पे स्टार्ट किए गए थे किसी चीज़ को रिवाइव करने के लिए। अगर कोई चीज़ यहाँ पे सही नहीं हो रही है उसको हम कैसे रिवाइव कर सकते हैं, उसके लिए ये प्रोग्राम शुरू किए गए थे। और नमामि गंगे प्रोग्राम जो कि हमारे बेसिकली गंगा नदी को रिवाइव करने के लिए शुरू किया गया था, उसको यहाँ पे इसमें इंक्लूड किया गया है। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये आपका जो प्रोग्राम है ये 2014 में स्टार्ट हुआ था, ये भी आप जरूर याद रखिएगा। और ये गंगा को क्लीन करने के लिए स्टार्ट हुआ था और अभी इसको यहाँ पे इंक्लूड किया गया है यूएन के top 10 regenerating natural programmes में। ओके, तो इसकी यहाँ पे जानकारी दी गई during a function at the fifteenth conference of parties COP 15। Conference of party basically इसको कॉप 15 बोलते हैं, वहां पे इसकी जानकारी दी गई कि इसको इंक्लूड किया जा रहा है। ओके, तो इसे याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है ये। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। In which city 8th India International Science Festival will be held from 21 to 24th of January 2023? तो आपको बताना है कि इंडिया का 8th इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2023 में कहाँ पे होने वाला है। ओके, तो ये रहे आपके चार ऑप्शन। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर है वो है भोपाल। भोपाल में ये इंडियन साइंस फेस्टिवल होने वाला है। ओके, और ये होगा 2023 में, इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। ओके, तो बेसिकली ये one of the major events है जो कि होगा after India took the G twenty presidency. तो आपको बताना है कि आपको यहाँ पे पता ही है कि दिसंबर में इंडिया ने यहाँ पे जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी ले ली थी और उसके बाद ये होने वाला मेजर इवेंट। ओके, तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो और ये बेसिकली ये इसका होगा एट्थ एडिशन होगा। पहली बार इसका जो हुआ था, पहला एडिशन हुआ था वो हुआ था 2015 में। ओके, और इसको हम सेलिब्रेट करते हैं for to celebrate the achievements of India scientific and technological advancement. तो बेसिकली हमने जो साइंस में तरक्की की है, जिससे कि हम बेसिकली स्टूडेंट्स की, जो स्टूडेंट्स की साइंटिस्ट और जो इंडिया अब्रॉड में जो जितने भी फार्मर साइंटिस्ट काम कर रहे हैं, उन्होंने क्या क्या यहाँ पे अचीवमेंट्स की हैं साइंस के क्षेत्र में, टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, उन सबको सेलिब्रेट करने के लिए हम इसको मनाते हैं। ओके, तो इस बार ये होने वाला है 2023 में भोपाल में और इसका ये एट्थ एडिशन होने वाला है। ओके, तो इसे याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which state government has recently launch Arunodaya 2.0 योजना? तो आपको बताना है कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने अभी लॉन्च की है अरुणोदय 2.0 योजना। तो बेसिकली दूसरा दूसरा संस्करण है इसका योजना का। तो ये कौन सी स्टेट ने लॉन्च किया है ये आपको बताना है। ये है आपके चार ऑप्शन। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर है वो है असम। असम ने इस योजना को शुरू किया है और ये इसका दूसरा संस्करण है। ओके, और एक बेसिकली इस योजना में होगा क्या, ये स्कीम है बेसिकली कि जो भी यहाँ पे फाइनेंशियली डिसएडवांटेज फैमिली है, जो कि फाइनेंशियली इतनी अच्छी नहीं है, उनको इसमें बेसिकली जो है पैसे प्रोवाइड करवाए जाएंगे। ओके, यहाँ पे उन्होंने लिखा भी like around 17 lakh women have been receiving amount of rupees one hundred one thousand two hundred fifty each on tenth of every month. तो बेसिकली जो भी ऐसी वुमेन्स हैं जो कि फाइनेंशियली अच्छी नहीं हैं, उनको यहाँ पे हर एक महीने की 10 तारीख को बारह सौ पचास रुपये दिए जाएंगे। ओके, तो इससे बेसिकली जो है काफ़ी लोगों का फ़ायदा होने वाला है इस स्कीम के द्वारा। एंड 10.5 लाख न्यू बेनिफिशरीज हैं जो यहाँ पे इसमें ऐड ऑन हुई हैं और ये यहाँ पे टोटल जो इसका बेनिफिट ले रहे हैं परिवार वो हैं 27 लाख प्लस परिवार हैं जो इसका फ़ायदा ले रहे हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अभी इसको लॉन्च किया है, इसका दूसरा संस्करण लॉन्च किया है यहाँ पे जो चीफ मिनिस्टर हैं असम के हिमंता बिस्वा शर्मा, उन्होंने यहाँ पे इसको लॉन्च किया है और ये इसका दूसरा संस्करण है। याद रखिएगा अरुणोदय स्कीम है और इसको असम ने लॉन्च किया है। ओके, इसमें बारह सौ पचास रुपये दिए जाएंगे हर एक फैमिली को on a tenth date of every month. Okay, तो इसे याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which country has recently been thrown out of the United Nations Pro-Women Commission? तो आपको बताना है कौन सी कंट्री यहाँ पे United Nation Pro Women Commission में से बाहर कर दी गई है। ओके, तो ये रहे आपके चार ऑप्शन। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर है वो है ईरान। ईरान को यहाँ पे बेसिकली जो है United Nation Pro Women Commission से बाहर कर दिया गया है। और ऐसा क्यों किया गया, इसका भी एक मेजर रीजन है। बेसिकली यहाँ पे एक गर्ल थी महासा अमीन, जिसको यहाँ पे बेसिकली कस्टडी में लिया गया था पुलिस के द्वारा। ओके, और कस्टडी में यहाँ पे बेसिकली उसको क्यों लिया गया, क्योंकि उन्होंने यहाँ पे हिजाब नहीं पहना हुआ था, इसके लिए उनको कस्टडी में लिया गया और उसके बाद कस्टडी में ही उनकी मृत्यु हो गई।
और इसके यहाँ पे विद्रोह में सभी बेसिकली ईरान में प्रोटेस्ट हो रहे हैं अभी। और डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में बहुत सारी वुमेन हैं जो इस प्रोटेस्ट को सपोर्ट कर रही हैं in a different way okay और इसी कारण यहाँ पे basically United Nation Commission on Status of Women ने यहाँ पे बेसिकली ईरान को यहाँ से बाहर कर दिया गया है इस United Nation Pro Women Commission में से। ओके तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। अगर हम बात करें United Nation Commission on Status of Women ये एस्टेब्लिश किया गया था 1946 में। ओके तो बेसिकली इसका जो मंतव्य क्या है कि ये प्रमोट करता है वुमेन्स के राइट को और वुमेन को हक है पूरा एक मर्द के बराबर जीने का उसके देश में। ओके तो ये बेसिकली वुमेन्स को प्रमोट करते हैं, उनके राइट्स को प्रमोट करते हैं। ओके तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि ईरान को अभी वहाँ से बाहर कर दिया गया है इस कमीशन में से। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which state's tandoor red gram has been given GI tag recently? तो आपको बताना है कौन सी स्टेट के हैं बेसिकली तंदूर रेड ग्राम जिसको कि अभी जीआई टैग मिला है। ओके तो ये रहे आपके चार ऑप्शन। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर है वो है तेलंगाना। तेलंग तेलंगाना के बेसिकली जो है तंदूर रेड ग्राम एक खाने वाली ही चीज है, इसको अभी जीआई टैग मिला है। तो जीआई एप्लीकेशन नंबर 706 यहाँ पे फिल की गई थी सितंबर में। ओके और इसको अभी जीआई टैग मिल गया है और ये बेसिकली रिलेटेड है तेलंगाना से। ओके तो इसे याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who has become Mrs World 2022? आपको बताना है कि यहाँ पे मिसेस वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता है। तो ये रहे आपके चार ऑप्शन। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर है वो है सरगम कौशल। सरगम कौशल इंडिया से बिलोंग करती हैं और उन्होंने अभी इस अवार्ड को जीत लिया है। ओके और किसी भी यहाँ पे बेसिकली अगर हम बात करें 21 21 सालों बाद यहाँ पे किसी इंडियन ने इस खिताब को जीता है। ओके 63 नेशन यहाँ पे बेसिकली कम्पीट कर रहे थे इस अवार्ड को जीतने के लिए और 21 सालों बाद किसी इंडियन ने इस खिताब को जीता है। तो आप जानते हैं जैसे 21 सालों के बाद तो आपको ये भी जानना चाहिए कि पिछली बार इस खिताब को किसी इंडियन ने कब जीता था। तो इसको जीता था 2001 में अदिति गोवित्रीकर ने, जो कि इंडिया से ही थी। 2001 में एक में उन्होंने जीता था और अभी 2022 में आके सरगम कौशल ने इस खिताब को जीता है 21 सालों बाद। ओके तो इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और 2021 में अगर हम बात करें तो इस खिताब को जीता था शाइलिन फोर्ड, जो कि यूएस से बिलोंग करती थी, उन्होंने जीता था। और 2022 में यहाँ पे आके सरगम कौशल ने सरगम कौशल ने इसको जीत लिया। तो सरगम कौशल की बात करें, इनके फादर जो थे एक्स बैंकर हैं और अभी इनकी जो शादी हुई थी वो एक नेवी मैन से हुई थी और अभी इन्होंने ये खिताब जीत लिया है। और बेसिकली अगर ये हैं वो हैं एक model, painter and content writer हैं ये, और जम्मू कश्मीर से बिलोंग करती हैं। ओके तो यहाँ पे आप इनकी फोटो देख सकते हैं, याद रखिएगा।
काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which government corporation has recently been given the IEI Industry Excellence Award 2022? तो आपको बताना है कि यहाँ पे कौन सी गवर्नमेंट कॉरपोरेशन ने अभी इस खिताब को जीता है IEI industry excellence award. तो ये रहे आपके चार ऑप्शन यहाँ पे। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर है वो है एनएमडीसी। एनएमडीसी ने यहाँ पे आईईआई बेसिकली जो कि है इंडस्ट्री एक्सीलेंस अवार्ड, इसको जीत लिया है। एनएमडीसी की जो फुल फॉर्म है वो है यहाँ पे नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। इन्होंने यहाँ पे institution of engineers industry excellence award 2022 जीत लिया है और चेन्नई में इनको ये अवार्ड दिया गया। यहाँ पे आप पिक भी देख सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर हम यहाँ पे एन एनएमडीसी ने इसको खिताब को जीता है तो अगर हम बात करें एनएमडीसी की तो इसको यहाँ पे बनाया गया था 1958 में as a government of India public enterprise, और ये यहाँ पे India largest producer of iron ore है। इंडिया की सबसे बड़ी आयरन ओर प्रोड्यूस करने वाली कंपनी है और अभी यहाँ पे इन्होंने जीत लिया है industry excellence award institution of engineers के द्वारा जिसको दिया जाता है। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर हम बात करें एनएमडीसी की, इसको बनाया गया 1958 में और इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं वो है हैदराबाद में। ओके, तो इसे याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which state government has announced free vaccination for lumpy skin disease? तो लंपी स्किन डिजीज आप जानते हैं कि ये अभी गांव में जो बेसिकली जो गायें होती हैं उनमें ये लंपी स्किन डिजीज नाम की बीमारी आई हुई थी हमारे देश में, और काफ़ी गांव गांव की जो बेसिकली गायें होती हैं उनकी यहाँ पे इसकी वजह से मृत्यु भी हो गई थी। तो आपको बताना है कौन सी स्टेट ने इस, इसकी फ्री वैक्सीनेशन देने का फैसला किया है। ये रहे आपके चार ऑप्शन। आपका यहाँ पे सही उत्तर है वो है उड़ीसा। उड़ीसा गवर्नमेंट ने यहाँ पे ये बेसिकली गायें होती हैं उनकी लंपी स्किन डिजीज की फ्री वैक्सीनेशन देने का ऐलान किया है। तो अभी तक हमारे यहाँ पे 1.55 लाख यहाँ पे बेसिकली गायें मर चुकी हैं इस डिजीज़ के द्वारा, लंपी स्किन डिजीज़ के द्वारा, एंड इसके यहाँ पे उड़ीसा ने फ्री वैक्सीनेशन देने का भी फैसला किया है। ओके, तो इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who has win women's hockey FIH Nations Cup 2022? तो आपको बताना है कौन सी यहाँ पे महिलाओं का एफआईएच नेशंस कप कौन सी हॉकी टीम ने जीता है। तो ये रहे आपके चार ऑप्शन। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर है वो है इंडिया। इंडिया ने यहाँ पे इस एफआईएच नेशंस कप को जीत लिया है बेसिकली स्पेन को हरा के 1-0 से। ओके, और ये खेला गया यहाँ पे स्पेन में ही, और हमारी इंडिया की जो महिलाओं की टीम है उन्होंने स्पेन को ही हरा के इस कप को जीत लिया। और यहाँ पे इंडिया को जो लीड कर रही थी वो थी सविता पूनिया, वो यहाँ पे लीड कर रही थी, कैप्टन थी इस टीम की, और जिसने स्पेन को हरा दिया। ओके, तो इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे पिक भी देख सकते हैं आप। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
Who has launched the consumer packaged goods brand Independence? तो आपको बताना है कि इंडिपेंडेंस नाम का गुड्स पैकेज ब्रांड कौन सी कंपनी ने लॉन्च किया है। तो ये रहे आपके चार ऑप्शन। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर है वो है रिलायंस। रिलायंस कंपनी ने यहाँ पे अपना बेसिकली इंडिपेंडेंस नाम का ब्रांड लॉन्च कर दिया है, जो लाइक हम डेली की चीज़ें यूज़ करते हैं, आटा हो गया यहाँ पे, जो भी आटा हो गया यहाँ पे कॉलगेट यूज़ करते हैं हम, जो भी डेली की वरतों करने वाली चीज़ें हैं उसमें यहाँ पे रिलायंस ने अभी अपना पैर रख दिया है और उन्होंने अपना ब्रांड लॉन्च किया है जिसका नाम है इंडिपेंडेंस। ओके, तो बेसिकली रिलायंस आप यहाँ पे हम जैसे हम प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, यहाँ पे कॉलगेट के प्रोडक्ट हो गए, डाबर के प्रोडक्ट हो गए, ओके, जितने भी प्रोडक्ट होते हैं वैसे ही यहाँ पे इंडिपेंडेंस के प्रोडक्ट आएंगे जो कि रिलायंस का एक ब्रांड है। ओके, इसमें यहाँ पे शुगर भी हो गई, पल्सेस हो गई, बिस्किट्स हो गए, एडिबल ऑयल हो गया, फ्लोर आटा हो गया। ओके, तो ये सारे प्रोडक्ट अभी इनकी तरफ से इंडिपेंडेंस ब्रांड के आएंगे। ओके, और इसको लॉन्च किया है यहाँ पे गुजरात में रिलायंस ने, तो इसे याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। What is the rank of India in the recently released 11th Global Food Security Index 2022? तो आपको बताना है इंडिया का रैंक कौन सा रहा है यहाँ पे in the 11th Global Food Security Index 2022। Okay, तो ये रहे आपके चार ऑप्शन। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर है वो है सिक्सटी एट्थ। सिक्सटी एट्थ रैंक रहा है इंडिया का, अभी के ये रिलीज हुआ है फूड सिक्योरिटी इंडेक्स उसमें। ओके, और इंडिया का यहाँ पे इसमें सिक्सटी एट्थ रैंक रहा है, तो इसमें टॉप किसने किया है ये भी जानना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। ओके, तो अगर हम बात करें बेसिकली यहाँ पे इस इंडेक्स में जो लॉन्च या बेसिकली टॉप किया है वो किया है फिनलैंड ने। फिनलैंड ने इसमें टॉप किया है with the score of 83.7 and उसके बाद सेकंड प्लेस पे है आयरलैंड और थर्ड प्लेस पे है यहाँ पे नॉर्वे। तो ये पहले तीनों प्लेस यहाँ पे लिए हैं फिनलैंड, आयरलैंड एंड नॉर्वे ने, और इंडिया का इसमें रैंक आया है सिक्सटी एट्थ। अगर हम बात करें पिछली साल की तो पिछले साल इंडिया का इसमें रैंक था 71 और अभी इंडिया का रैंक हो गया है सिक्सटी एट्थ। तो इंडिया ने इंप्रूव किया है इस फूड सिक्योरिटी इंडेक्स में। ओके, तो इसे याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which country will host the 13th WTO Ministerial Meeting 2024? तो आपको बताना है कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की थर्टींथ मीटिंग जो कि 2024 में होने वाली है, हर एक दो साल के बाद ये मीटिंग होती मीटिंग होती है। तो आपको बताना है कि 2024 की मीटिंग कहाँ पे होगी। तो ये रहे आपके चार ऑप्शन। यहाँ पे जो आपका सही उत्तर है वो है यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात में यहाँ पे 2024 में ये मीटिंग होगी। ओके, और अभी 2022 में ये मीटिंग हुई थी। ओके, और हर एक दो साल के बाद ये मीटिंग होती है और 2024 की जो मीटिंग होगी वो होगी यूएई में। अगर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की हम बात करें, ये यहाँ पे फाउंड हुई थी 1995 में। ओके, और इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं वो है जनेवा स्विट्जरलैंड में, तो इसे भी याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसके जो अभी 164 मेंबर हैं इस डब्ल्यूटीओ के, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के। ओके, इसे याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which state government has recently made Aadhaar card mandatory for all, for all its schemes? तो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने आधार कार्ड मैंडेटरी कर दिया है अगर कोई भी आदमी किसी भी स्कीम का फायदा लेना चाहता है? ओके, तो ये रहे यहाँ पे आपके चार ऑप्शंस। यहाँ पे जो आपका बेसिकली सही उत्तर है वो है तमिलनाडु। तमिलनाडु गवर्नमेंट ने यहाँ पे अभी आधार कार्ड मैंडेटरी कर दिया है फॉर ऑल इट्स स्कीम्स। अगर तमिलनाडु में आप किसी भी स्कीम का फायदा लेना चाहते हैं तो आधार कार्ड आपके लिए मैंडेटरी है। पहले आपको आधार कार्ड बनवाना पड़ेगा, उसके बाद ही आप किसी स्कीम का फायदा ले सकते हैं। और तमिलनाडु ने यहाँ पे इसको मैंडेटरी कर दिया है। ओके, अगर बात करें हम तमिलनाडु की तो उसके गवर्नर हैं आर एन रवि और तमिलनाडु की कैपिटल है वो है चेन्नई, उस वहाँ के सीएम है वो है एम के स्टालिन एंड जो लैंग्वेज है वहाँ की वो है तमिल। ओके, तो इसे याद रखिएगा। तो आज के लिए गाइज इतना ही था इस वीडियो में, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे हमने कवर किए। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। Do subscribe to the channel. Thank you.